हेलो फ्रेंड्स, आपका मेरे चैनल पर स्वागत है। आज की कहानी का शीर्षक है, राजा सत्यकेतु, राजा दशरथ कैसे बने। चक्रवर्ती राजा अज के पुत्र सत्यकेतु हुए, जो अपने पिता और दादा रघु के समान प्रतापी, वीर, वरदानी, त्यागी सम्राट हुए। रावण ने इनके साथ बड़े भयंकर वेग के साथ युद्ध किया, परंतु हार गया, जिससे उसने अपने समान दस महारथियों के साथ अधार्मिक युद्ध किया। अकेले पर दस तरफ से एक साथ प्रहार किए गए, परंतु राजा तो कालहु डरे न रन रघुवंशी थे, वह अकेले ही लड़ते रहे। परंतु इस बीच उनके रथ का सारथी रावण ने धोखे के प्रहार से मार दिया और राजा के रथ का पहिया निकल गया। किंतु उसी समय kekai नरेश की राजकुमारी kekai ने अपने रथ से कूदकर राजा को बंदी बनने से बचा लिया और उनको अपने रथ में बैठाया, खुद सारथी बनी। kekai जैसी सारथी पूरे विश्व में कोई नहीं थी। अब राजा ने क्रोध में युद्ध करके दसों महारथियों को हराकर बंदी बना लिया, परंतु रावण को मृत्युदंड नहीं दिया, क्योंकि वह ब्राह्मण पुत्र कहकर उसको क्षमा कर दिया गया। यहीं से राजा सत्यकेतु का नामकरण राजा दशरथ हो गया। परंतु देवी kekai इतनी क्रोधित हुई थी कि उन्होंने प्रतिज्ञा की थी कि इन दस के दस महारथियों को इन्हीं राजा के पुत्र से मरवा डालूंगी, ऐसी शपथ उन्होंने ली थी।